कोंडाली अस्पिताल के विकास निदी हितू पुर्व मंत्री अनिल देशमुक ने सदन में लक्षवेधी उपस्तिती की थी लेकिन इस विशे में सरकार सकार अत्मक नहीं ऐसी प्रतिक्रिया अनिल देशमुक नहीं जिसका जाइजा लिया हमारी संवात आता ने दर्शुको इस वक्त हमारे साथ मोजूद है पूर्व मंत्री अनिल देश्मुक जी जिन से हम बात करेंगे कॉंडाली के अस्पताल के और लक्षवेदी के बारे में सर आपने कॉंडाली के अस्पताल के निधी के लक्षवेदी यहां सदन में रखी थी उस पर क्या प्रतिक्रियाई किस प्रकार किस्थी थी ऐसा है कि कॉंडाली में एक रूलर हॉस्पिटल बन रहा है जब हमारी सरकार थी उस तक हमने उसको करीवन सार चार चार करोड रुपया मन्जूर किया था उसका काम हो गया है लेकिन अभी काम अधूरा है उसके लिए और पैसे की जरूरत है उसके लिए लगातार हम शाशन को बता रही कि भाई रूलर हॉस्पिटल का काम अधूरा है उसको पूरा करने के लिए जल से जल पैसे है कि वहाँ आपने देना चाहिए विदान बहुन में मैंने इसके पहले के दो अधिवशन में ये मामला उठाया पहली बार जब उठाया है तो मानिया आरोग्यमंत्री सावन सामने बता है कि इसके लिए हम आठ दिन में पैसा देंगे अभी उसको हो गया ग्यारा मेना उसके बाद मुंबई में जो अधिवशन हुआ वहाँ पे दुबारा मैंने उनको याद दिला है कि आपने आठ दिन में हमको आश्वासित किया था कि हम जल से जल पैसा उप कार ने इसके लिए पैसा देके रूलर हास्पिटल कॉंडाली का काम पूरा करना चाहिए इसके लिए पूरे कोशिश कर रहे हैं लेकिन आरोग्य विभाग का इस शाषन का उसकी पर जुट ख्याल नहीं बड़ी तादाद में महां पे मरी जाते हैं इलाज के लिए असुव सरकार से हमने पूर्वमंत्री अनिल देशमुक से बात की उन्होंने जो है कॉंडाली के अस्पताल के लक्षवेदी के विशे में प्रतिक्रिया दी उनका कहना है कि सरकार उन्हें विशे इस रूप से जो है सरकार इस बात को इस बात पर प्रतिक्रिया नहीं दे रहे हैं त झाल झाल